नमस्कार, गुड मॉर्निंग, कैसे आप सभी? मैं karan choudhary आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। प्यारे मित्रों, आप सभी कैसे हैं? मुझे पूरी उम्मीद है आप मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे। आपकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी और बेहतरीन तरीके से आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे। आपका ugc net का एग्जाम, राजस्थान फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम, आज रीट का पेपर है, आज विद्यार्थी बड़े अच्छे से एग्जाम देने गए होंगे। आप सभी को मेरी तरफ से तैयारी के लिए बहुत बहुत बधाइयां। आप ugc net political science, pgt political science और tgt अन्य सभी परीक्षाओं के लिए इस क्लास को देख रहे हैं तो ये आपके लिए अत्यधिक उपयोगी हो सकती है। आप इस क्लास को आराम से देखिए। आज हम कवर करेंगे 32 क्वेश्चंस, एक एक से क्वेश्चनों को आप सॉल्व करिए। Good morning Jayant Yadav ji, good morning Dheeraj Tiwari ji, good morning Vijendra Singh ji. प्यारे मित्रों, आइए सॉल्व करते हैं प्रश्नों को देखना। कौटिल्य के अनुसार राजा का मुख्य कार्य क्या है? यानी कौटिल्य क्या मानता है राजा का मुख्य कार्य क्या है? राजा किस चीज का मुख्य कार्य मानता है कौटिल्य? देखो, कौटिल्य के अनुसार राजा का मुख्य कार्य क्या है? According to the Kautilya the main function of a king is to, क्या करता है राजा? विधि का निर्माण करता है, अति भौतिक जीवन जीना, विधि को लागू करना, आता आता ही अधिकारियों को दंडित करना। देखो, कौटिल्य कहता था कि राजा का जो मुख्य कार्य है वो विधि का निर्माण करना है। किसका निर्माण करना है? विधि का। राजा का मुख्य कार्य है विधि का निर्माण करना, लॉ का निर्माण करना। अरे हाँ या ना बोलो सभी के सभी, बताओ भाई सभी के सभी, राजा का मुख्य कार्य क्या है? विधि का निर्माण करना। कमेंट नहीं आ रहे आप लोगों के। Shift 94, good morning sir, good morning बेटा, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, क्या हाल है बेटा आपके? चलिए गुड मॉर्निंग। चलिए भाई आंसर फटाफट से, धीरज तिवारी का आंसर ए आ रहा है, जयंत यादव का आंसर ए आ रहा है। तो कौटिल्य के अनुसार राजा का मुख्य कार्य क्या है? विधि का निर्माण करना, यानी लॉ का निर्माण करना, ये कौटिल्य के अनुसार राजा का मुख्य कार्य होता है। बात समझ में आ गई? पश्चिमी राजनीति विचारकों में कौटिल्य की तुलना किससे की जाती है? आप जानते हैं कि कौटिल्य हमारे मुख्य विचारक हैं। मैं यूट्यूब पे किसी दिन कौटिल्य की थ्योरी आप लोगों को पढ़ा दूंगा, आपकी समझ में भी आ जाएगी अच्छे प्रकार से। आप जानते हैं कि कौटिल्य हमारे यहाँ मुख्य विचारक है, तो राजनीतिक विचारकों में कौटिल्य की तुलना किससे की जाती है? अब कौटिल्य यथार्थवाद में विश्वास करते थे, तो यथार्थवाद में विश्वास करने वाला और कौन सा विचारक है जो ये मानता हो? तो कौटिल्य की तुलना की जाती है मैकियावेली से। किससे की जाती है? मैकियावेली। ये माना जाता है कि मैकियावेली जो है वो कौटिल्य के लेवल का है। या अब ये पश्चिमी राजनीति विचारकों में कौटिल्य की तुलना, अब लोग कौटिल्य की तुलना कर रहे हैं तो एक ही बात है, तो मैकियावेली से की जाती है। मैकियावेली को जो है वो रियलिस्टिक अप्रोच वाला विचारक है, यथार्थवाद में विश्वास करने वाला विचारक है, तो शक्ति संतुलन के लिए कई प्रकार के सिद्धांतों की बात करता है। तो वो यहां पर आप देखेंगे करेक्ट आंसर क्या होगा? मैकियावेली होगा। कौटिल्य समर्थक था किस चीज का? देखो कौटिल्य के समय पर प्रजातंत्र तो था नहीं, आप सभी को पता होगा। कौटिल्य के समय पर भी राजतंत्र था।
तो कौटिल्य किस प्रकार के राजतंत्र का समर्थक था, यह आपसे पूछा जा रहा है, आप सभी को पता होगा। कौटिल्य जनरली विश्वास करता था कि राजा की शक्ति सीमित हो, तो सीमित राजतंत्र की बात करता था। देखो आपको पता होगा कौटिल्य क्यों बना, क्योंकि कौटिल्य से पहले राजा सीमित हुआ करता था। जब कौटिल्य आए तो कौटिल्य ने राजा को सीमित करके कहा कि राजा सीमित हो, राजा विधि निर्माण का पालन करे, राजा अच्छा होना चाहिए। तो कौटिल्य ने राजा को सीमित राजतंत्र के विचार को कौटिल्य ने प्रतिपादित किया था। जय हिंद मेरे प्यारे भाइयों, जय हिंद। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? बी होगा, सीमित समर्थक था राजतंत्र का कौटिल्य। मंत्रिमंडल व्यवस्था को मानता ही नहीं था, थी नहीं, हालांकि मंत्री को मानता था। उसने आमत्य नाम के शब्द का प्रयोग किया था। आगे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। कौटिल्य के अनुसार राज्य के तत्व होते हैं, यानी कौटिल्य ने राज्य के कितने तत्व बताए, एक बार कमेंट करें सभी के सभी, फास्ट कमेंट फास्ट। राज्य के कितने तत्व होते हैं? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया गाइस। राज्य के कितने तत्व होते हैं? जय हिंद यादव जी बी आंसर दे रहे हैं, वीरेंद्र जी बी आंसर दे रहे हैं, फास्ट एकदम। राज्य के कितने तत्व होते हैं कौटिल्य के अनुसार? एक बार जरा सेशन को शेयर कर दें, हमारी पॉलिटिकल साइंस पेड ग्रुप में चला गया, ठीक है, सभी के सभी सेशन को शेयर कर दे। कौटिल्य के अनुसार राज्य के कितने तत्व होते हैं? ओके बताइए भाई, राज्य के कितने तत्व होते हैं? सिंपल सी बात, राज्य के सात तत्व होते हैं। कौटिल्य के अनुसार राज्य के कितने तत्व हैं? सात एलिमेंट है। और सात तत्व कौन से कौन से? एक तो राजा कहता है, एक तो कहता है कौटिल्य खुद राजा होगा यानी स्वामी होगा, आप लोगों ने सुना होगा, लिखकर बताओ फटाफट से। एक तो होगा स्वामी, एक क्या होगा? आमत्य होगा, क्या होगा? आमत्य होगा, और क्या होगा? दुर्ग होगा, और क्या होगा? कोष होगा, और क्या होगा? दंड होगा, और क्या होगा? मित्र होगा। अरे हाँ या ना, स्वामी, आमत्य, दुर्ग, कोष, दंड, मित्र। अब बताइए क्या रह गया? बताइए, स्वामी, आमत्य, जनपद, दुर्ग, कोष, मित्र, दंड। ठीक है, तो ये क्या हो गए आपके सामने? ये किसके हो गए? सात तत्व हो गए। बहुत बढ़िया हरीश, बहुत बढ़िया। मैं तो ये सोच रहा था हरीश कहाँ चला गया हमारा, हरीश भी हमारा आ गया है। तो ये आप देख सकते हैं, ये क्या देखने को मिलेंगे आपको? ये इसके सात तत्व देखने को मिलेंगे, कौटिल्य के सात तत्व। कौटिल्य के अनुसार स्वामी का अर्थ क्या है? स्वामी किसको मानता है कौटिल्य? तो आमत्य क्या होता है? आमत्य तो मंत्री होता है, आपको पता है। और कोष क्या होता है? कोष धनराशि होती है, धनराशि होना चाहिए राजा के पास। राजा को ही कौटिल्य कहता है कि राजा ही स्वामी होता है। कौटिल्य के अनुसार राजा क्या होता है? स्वामी होता है। Netra good morning, good morning everybody. चलिए, कौटिल्य के अनुसार राज्य मंडल में कितनी संख्या होनी चाहिए? कौटिल्य के अनुसार राज्य मंडल में कितनी संख्या होनी चाहिए? राज्य मंडल, तो कौटिल्य का मंडल सिद्धांत आप लोगों ने पढ़ा होगा। कौटिल्य के मंडल सिद्धांत में कितनी संख्या की कौटिल्य बात करता है? पढ़ा है ना मंडल सिद्धांत आप लोगों ने? अरे हाँ या ना? सर कमेंट अभी भी लेट ही है मेरे पास। कौटिल्य का मंडल सिद्धांत क्या है एक बार पढ़ के बताएं सभी के सभी।
वो स्पीड बराबर ही रहती है कमेंट्स की, कहीं भी चलाओ, वो भी तो यूट्यूब के थ्रू चल रहा है। बताएं फटाफट से, बताएं बताएं। नमस्ते, चलिए बताइए फटाफट से। नमस्ते गुरुदेव, नमस्ते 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 भाई, नमस्ते भाई तिवारी, धीरज तिवारी आंसर दे रहा है। देखो कौटिल्य के अनुसार राज्य मंडल के बारह होते हैं मेरे भाई, बारह बारह मंडल के बारह संख्या होनी चाहिए। कौटिल्य के अनुसार राज्य में मंडल में कितनी संख्या होनी चाहिए? कौटिल्य के अनुसार संख्या कितनी होती है? बारह होती है। आज नेट सही से नहीं चल रहा सर, ये वाला क्लास कब होती है? ये मॉर्निंग में ही होती है। देखो बारह कौन से कौन से एक बार जरा आप नोटिस कर लेंगे, एक बार लिख लेंगे जो जो मित्र हैं। देखो एक तो होता है विजिगीष, एक होता है अरि और एक होता है मित्र। तीन समझ में आए। फिर कहता है अरि मित्र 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 अरि मित्र मित्र। आप लोगों ने पढ़ा होगा ये पूरा सीक्वेंस, विजिगीष अरि मित्र। मैं एक बार कौटिल्य को पढ़ाऊंगा आप लोगों के बीच में। जब हम कौटिल्य को पढ़ेंगे तो आपके बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। जब हम कौटिल्य में आपको फ्री में एक बार करा दूंगा, यहाँ पे आप टेंशन मत लीजिए। अब आता है यहां पर देखेंगे तो ये कौन सा होता है? एक तो होता है विसिग्रह, इसको पविसग्रह कहते हैं, आक्रांत होता है और पणिसग्रह साथ होता है, और एक होता है आकांद्रा सर, ठीक है। एक होता है मध्यमा और एक होता है उदासीन। ये बड़े अजीब से नाम है, इन नामों को आप पढ़ेंगे तो रटने पड़ते हैं। ये कहता है ये आगे के हैं, ये कहता है ये पीछे के हैं, ये पीछे वाले हैं जिनके बारे में बात करता है कि जो पीछे होते हैं वो ये होते हैं। तो बड़े अजीब से नाम है, ये आगे के हैं और ये मध्यमा और उदासीन ये आपको बीच में देखने को मिलेंगे। हाँ, पर डे चलती है क्लास, पर डे ही चलाते हैं, लेकिन बीच में कुछ दिन से ऑफ थी। आप जरा शेयर कर दें क्लास को स्पीड से, सभी के सभी साथी, सभी के सभी साथी क्लास को शेयर कर देंगे। अब डेली चलेगी ये, ऑफ नहीं होगा इसमें। शेयर कर दो फटाफट से बेटा, लेट मत करो, फटाफट। चलिए, कौटिल्य के अनुसार मंडल में कितने राजा सम्मिलित हैं, यानी मंडल में सिद्धांत में कितने राजा सम्मिलित होते हैं? कौटिल्य के अनुसार मंडल के राजा सिद्धांत में कितने राजा सम्मिलित होते हैं? करेक्ट आंसर देंगे सभी के सभी। करेक्ट आंसर क्या होगा सर? कोई खुल ना जाए, इनमें से कोई ओपन ना हो जाए। आंसर क्या होगा? बारह। कितना होगा मेरे भाई? बारह। बारह जो है ये राजा सम्मिलित होते हैं कौटिल्य के मंडल सिद्धांत में। कितने होते हैं? बारह। ठीक है, बारह। Great great, yes nine M. Kautilya द्वारा दिया गया योगक्षेम सिद्धांत का अर्थ है, योगक्षेम सिद्धांत आपने सुना है। कौटिल्य ने बोला था कि राजा योगक्षेम सिद्धांत का पालन करे। योगक्षेम सिद्धांत का मतलब होता है कि राजा इस प्रकार की नीति बनाए, इस प्रकार की नीति बनाए जिससे कि लोगों को क्या फायदा हो। विजय की इच्छा रखने वाले को विजयीगीष कहते हैं। बिल्कुल अच्छा हरीश सही बोल रहा है।
तो राजा कहता है कि जो योगक्षेम सिद्धांत है कि प्रसन्नता और समृद्धि का विचार ये होना चाहिए। राजा के मन में राजा जब भी किसी नीति का निर्माण करे तो योगक्षेम सिद्धांत पर विश्वास करे, और वो क्या होना चाहिए कि प्रसन्नता और समृद्धि का विचार राजा के मन में होना चाहिए। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? सी होगा। C will be the correct answer. सबसे शक्तिशाली राज्य मध्यम, बहुत बढ़िया। तभी तो इसको इसी के बेस पे जब आप कौटिल्य को पढ़ोगे तो आपको थ्योरी मिलेगी, और वो थ्योरी कौन सी मिलेगी कि थ्योरी आप पढ़ते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस में, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में एक थ्योरी पढ़ते हैं, तो थ्योरी ऑफ मिडिल स्टेट या सैंडविच स्टेट कहते हैं जिसको, मध्यम राज्य का सिद्धांत। मैं पढ़ाऊंगा सारी चीजें, कौटिल्य पढ़ेंगे हम लोग, यूट्यूब पे भी कराऊंगा मैं आप लोगों को कौटिल्य। कानून उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश है। कानून की परिभाषा किसने दी है? यानी कानून क्या है? लॉ उच्चतर जो होता है वो निम्नतर को आदेश देता है, यानी बड़ा छोटे को आदेश देता है। यह कानून की परिभाषा किसने दी है? प्यारे साथियों, आप में से जो विद्यार्थी बैच में एनरोल्ड हैं या जो बैच में एनरोल्ड नहीं है, आप बैच में एनरोल्ड हो जाएं तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा। कल से मैं बैच के अकॉर्डिंग प्रश्न कराऊंगा। जैसे कि अभी हमने विचारक पढ़ लिए, आज मैंने कौटिल्य के बारे में कराया, लेकिन अब मैं जो अगली क्लास चलेगी मेरी मंडे से क्लास जो होगी, तो मंडे से क्लास में मैं एक एक विचारक लूंगा, एक एक विचारक के एमसीक्यूज कराऊंगा जो मैं पेड बैच में पढ़ा चुका हूं। हम पेड बैच में अभी तक आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर में हम कौट हम पढ़ चुके हैं आपका, हम मैंने आपको सुकरात पढ़ा दिया है, अरस्तु पढ़ा दिया है, हॉब्स पढ़ा दिया है, रूसो पढ़ा दिया है, बेंथम पढ़ा दिया है, मिल पढ़ा दिया है, जॉन लॉक पढ़ा दिया है, और ये सारे विचारक मैं आपको पढ़ा चुका हूं। तो इनको एक एक से हम कवर करेंगे विचारकों को। इसके बाद अभी मैं पॉलिटिकल थॉट पढ़ा रहा हूं, जिसमें आज आपके अधिकारों की क्लास चलेगी। मैंने उसमें लिबर्टी पढ़ा दिया है, मैंने इसमें डेमोक्रेसी पढ़ा दिया है। तो मैं अब उसकी प्रैक्टिस करवाऊंगा डेली डेली मॉर्निंग में, ठीक है। तो प्रैक्टिस आपके सामने चलती रहेगी। तो आप में से जो भी विद्यार्थी एडमिशन चाहते हैं वो एडमिशन ले सकते हैं। बैच में बड़े आसान तरीके से फोन कर लें, कोई समस्या है तो फीस में डिस्काउंट की बात है हम वो भी करके देते हैं आप लोगों को। Seven eight nine one seven. आप सभी जानते हैं कि मैं वर्तमान में अनअकैडमी पर मैं पढ़ाता हूँ पॉलिटी, पॉलिटी, ठीक है, और पॉलिटिकल साइंस में पढ़ाता हूँ मोबी शिक्षा पे। तो मोबी शिक्षा राजनीति विज्ञान के लिए मैं खुद पढ़ा क्लास लेता हूँ मॉर्निंग में, बाकी शाम को मैं अनअकैडमी पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो ऑस्टिन का स्टेटमेंट है, ऑस्टिन ने विचार दिया है। ऑस्टिन ने कहा है कि उच्चतर के द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश ही क्या है, ये इच्छा का सिद्धांत है, ऑस्टिन का विचार है। नमस्ते गुरुजी, नमस्ते। वैम किनके कानूनों का उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिए गए आदेश के रूप में परिभाषित किया गया है? वैम किसने कानून को उच्चतर द्वारा हूँ, यानी किस, ये छोड़ दो, किसने उच्चतर के कानून को निम्नतर का आदेश है? तो यहाँ भी आंसर क्या होगा? जॉन ऑस्टिन होगा। जॉन ऑस्टिन ही विचार देता है। अगला प्रश्न, कानून उच्च द्वारा निम्न को दिया गया आदेश है, रिपीटेड प्रश्न है, यहाँ पर भी आंसर क्या होगा आपका? ऑस्टिन ही होगा, तो चेंज है। यह निश्चित है कि सरकार की उत्पत्ति बल प्रयोग परिणाम स्वरूप तथा बल प्रयोग द्वारा होती है, यह कथन किसका है? यानी ये कथका किसका कथन है कि सरकार की उत्पत्ति बल के प्रयोग के परिणाम स्वरूप, यानी बल का जो प्रयोग होता है उससे सरकार की उत्पत्ति होती है। सर अभी तक बहुत दुखी है, मेरा असिस्टेंट प्रोफेसर में फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ, बहुत दुखी हूँ। अरे टेंशन ना ले भाई हरीश, हो जाएगा। असिस्टेंट प्रोफेसर में जो सिलेक्शन हुआ उनकी ज्वाइनिंग तो हुई नहीं अभी तक, हो जाएगा, टेंशन मत ले, ठीक है, तू परेशान ना हो हरीश। अगली फेज से वैकेंसी आ गई है, यूपी असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी आ चुकी है, आप लोग भर दें फॉर्म। यह निश्चित है कि सरकार की उत्पत्ति बल प्रयोग के परिणाम स्वरूप तथा बल प्रयोग के द्वारा होती है, यह कथन किसका है? आपको पता होगा कि स्पेंसर ने कहा है, हर्बर्ट स्पेंसर का कथन है कि बल के प्रयोग से ही सरकार की उत्पत्ति होती है और इसका परिणाम स्वरूप बल प्रयोग द्वारा होती है। ये बहुत ही सिंपल प्रश्न है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। सरकार की उत्पत्ति बल प्रयोग के परिणाम स्वरूप, यानी सरकार फोर्स का प्रयोग करती है तो सरकार की उत्पत्ति होती है, तथा बल प्रयोग द्वारा होती है, ये स्पेंसर का कथन है। कानून को समादेश सिद्धांत, कमांड थ्योरी ऑफ लॉ, तो कमांड थ्योरी ऑफ लॉ का सीधा मतलब आप समझ रहे होंगे कि कमांड देने की बात, और कमांड कौन देगा? तो उच्चतर जो है निम्नतर को कमांड देता है। कमांड थ्योरी का सिद्धांत क्या है? यानी उच्चतर निम्नतर को कमांड देगा। तो आप किसे कहेंगे भाई कमांड थ्योरी क्या हो गई कि टॉप लेवल का नीचे वाले को कमांड देगा और टॉप लेवल का नीचे वाले को कमांड देगा। सबको नमस्कार, प्रीति नमस्कार। तो क्या होगा? जॉन ऑस्टिन होगा। क्या होगा? जॉन ऑस्टिन। ये क्या करता है कि ऊपर वाले को नीचे वाले का कमांड देने का जो कार्य करता है वो जॉन ऑस्टिन करता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका यहाँ पर? जॉन ऑस्टिन होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट, कानून संप्रभु का आदेश है, यह किसका कथन है? कानून को संप्रभु की इच्छा बताने का कार्य किसने किया है? यानी लॉ, कानून संप्रभु की इच्छा है। बहुत ही प्यारा कथन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि the law, the law the common, the command of the theory of law, मतलब ये तो अच्छा, कानून संप्रभु का आदेश है। थोड़ा पीछे चल रहा है सर, रिमोट दो जरा। कानून संप्रभु की इच्छा का आदेश है, बताएं, कानून संप्रभु की इच्छा का आदेश है। बहुत ही बढ़िया, किसने कहा है ये? नेत्रा विश्वा का आंसर आ रहा है शी, जॉन सॉलैंड हॉलैंड का बता रही हैं आप, ठीक है। प्रीति राजौरिया का आंसर आ रहा है तेरे का सी, बहुत बढ़िया। सर पीडीएफ क्यों नहीं देते? सुपर ट्वेंटी एक्चुअली ये पीडीएफ सारी मैं डलवाऊंगा एप्लीकेशन पे। सारी की सारी पीडीएफ हुई हुई है, सारी की सारी पीडीएफ इकट्ठी है, ये सारी मैं डलवा दूंगा एप्लीकेशन पे। अभी मेरे पास कोई ऐसा बंदा, मतलब मैं शिफ्ट करने वाला हूँ तो कोई दूसरी जगह पर, इस चक्कर में थोड़ा स्टाफ जो हमने वहाँ पर शिफ्ट करेंगे तो वहाँ पर ये सारी पीडीएफ मैं प्रोवाइड कर दूंगा। अभी आप इसी में से देख लिया करो, मैं डलवा दूंगा मेरे भाई। सुपर ट्वेंटी करेक्ट आंसर क्या होगा? ये जॉन ऑस्टिन का स्टेटमेंट तो है, जॉन ऑस्टिन ने कहा है, हॉलैंड का है। कानून संप्रभु के आदेश है, किसका कथन है? यार संप्रभु की शिक्षा, संप्रभु की इच्छा का आदेश है, किसका कथन है? ग्रीन का, शिक्षा पांडे, ऑस्टिन का स्टेटमेंट है। नमस्कार सर, नमस्कार नमस्कार भाई, नमस्कार नमस्कार नमस्कार। किसका है सर? ये मुझे लगता है कि पीछे पीछे चल रहा है थोड़ा सा,
पता नहीं चलता नहीं चलेगा ये यहाँ पे चल रहा है वहाँ पे।
है? चलो आज यूट्यूब में प्रॉब्लम है। अगला, अधिकार कानूनों का तथा केवल कानूनों का फल है, बिना कानूनों के कोई अधिकार नहीं और कानूनों के खिलाफ कोई अधिकार नहीं तथा कानूनों से पहले कोई अधिकार नहीं, यह कथन किसका है? यानी अधिकार कानूनों तथा केवल कानूनों का फल है, बिना कानूनों के कोई अधिकार नहीं और कानूनों के खिलाफ कोई अधिकार नहीं, यानी कानूनों को सर्वाधिक इंपॉर्टेंट मानता है, ये आपको बताना है। यानी कानून सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, तो कौन मान सकता है कानूनों को इंपॉर्टेंट? ये कहता है कि अधिकारों की आप परिकल्पना नहीं कर सकते बिना कानूनों की, और अधिकारों को कैसे बनाया गया और कानूनों किसने बनाया है? तो कानूनों का आप लोगों ने बनाकर तैयार किया है, तभी अधिकतम लोगों की अधिकतम इच्छा का सिद्धांत पालन होता है। और ये कैसे बनेगा भाई? जब लॉ होंगे तभी तो आपके अधिकारों की बात कर पाओगे। तो किसका सिद्धांत है? बेंथम का। यार बेंथम ने कहा है ना, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख कब सुरक्षित होगा? जब कानून होंगे, तभी तो आप अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख सुनिश्चित कर पाओगे। जब कानून ही नहीं होंगे तो अधिकारों की बात आप कैसे कर सकते हो? समझ में आ रहा है? शिक्षा पॉइंट है, ग्रेट, गुड। आंसर क्या होगा इसका? ए होगा। ब्रजरोजन जी बहुत बढ़िया, विजेंद्र सिंह जी बहुत बढ़िया, प्रीति राजौरा जी बहुत बढ़िया, सोनिया शर्मा जी, हरीश ए बहुत बढ़िया। बेंथम के अनुसार विधि का लक्ष्य क्या होना चाहिए? देखो बेंथम कहता है कि विधि का मेन लक्ष्य क्या है। अब विधि का मेन लक्ष्य क्या है? आपके अधिकारों का पालन कराना, और अधिकारों से क्या मिलता है आपको? सुख मिलता है। अरे हाँ या ना, बोलो मेरे प्यारे भाइयों। तो बेंथम का विधि का लक्ष्य क्या होना चाहिए? सीधी सी बात है, बेंथम क्या कहता है? बेंथम कहता है कि अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख होगा तभी बेंथम खुश रहेगा। अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख, वो कहता है कि विधियों के माध्यम से अधिकारों को सुनिश्चित करो, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख की बात करता है बेंथम। कानून समस्त वासनाओं से रहित विवेक, ये ईश्वर तथा विवेक की विशुद्ध वाणी है।
यह कथन किसने परिभाषित किया है? यानी एक बहुत अच्छा विचारक है, पुराना विचारक है, वो ये कहता है कि कानून जो है ना वासनाओं से रहित विवेक है। यानी अगर आप कानून का पालन करोगे, क्योंकि विवेक में क्या होता है, विवेक दो प्रकार का होता है, एक तो राजा का स्वयं विवेक होता है, वो कहता है कि स्वयं विवेक जो होगा वो प्रभावित हो सकता है, हो सकता है कि राजा की बुद्धि खराब हो जाए, लेकिन जो कानून बन जाएगा वो कानून वासनाओं से रहित विवेक होगा, उसमें राजा की वासना नहीं होगी। तो ये कथन किसका है? अरस्तु का कथन है। कहता है कि उसमें राजा की वासना होगी नहीं भाई, वो खुद का विवेक होगा, खुद अपनी मर्जी से काम नहीं करेगा। वो कैसा होगा? वो कानून समस्त वासनाओं से रहित विवेक है। ईश्वर तथा विवेक की विशुद्ध वाणी है, वो है कानून है, अरस्तु कहता है। अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो सभी को पता होगा, जर्मी बेंथम है। कौन है? करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? भाई बेंथम ने किया, कहा कि अधिकतम लोगों को अधिकतम सुख दो, शांति दो, तभी लोगों को प्यार मिलेगा। बेंथम का सिद्धांत है। निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। यह अच्छा प्रश्न है, ऐसा एक प्रश्न भी आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, अच्छा प्रश्न है। बेंथम का मानना था कि मनुष्य उपयोगिता की अधिकार अधिकाधिक वृद्धि करते हैं। चलिए बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। प्यारे साथियों एक काम और आप कीजिए, <laughs> हालाँकि मैं आपको सूचना दे दूँगा कि हमारा पॉलिटिकल साइंस का जो नया चैनल है, ये क्लास उस पर शिफ्ट होगी और यहाँ मॉर्निंग में डेली नौ बजे आपकी क्लास चला करेगी पॉलिटी माइंड मैप। ये क्लास वहाँ चली जाएगी, यहाँ पर पॉलिटी माइंड मैप आ जाएगा। पॉलिटी माइंड मैप। नमस्कार बेटा, हमारा बेटा खेल रहा है नीचे और बड़ा मजे से खेल रहा है। क्या हाल है बेटे? है पढ़ाओगे आप क्लास? बेंथम को पढ़ाओगे आप? क्या कहता है बेंथम, सुनोगे आप? हैं क्या तुम भी बेटा बेंथम ही हो। बेंथम का मानना था कि मनुष्य उपयोगिताओं का अधिकाधिक वृद्धि करते हैं उपयोगितावाद के द्वारा। सीधी बात है, बेंथम इसको करेक्ट मानता है, एकदम सही है। बेंथम महिलाओं के मताधिकार का पुरजोर समर्थन करता है, दोनों सही है। दार्शनिक उग्रवादी बेंथम के अनुयायी थे, बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है। दार्शनिक उग्रवादी बेंथम के अनुयायी नहीं थे। तो पहला और दूसरा ही करेक्ट है, बाकी सारे के सारे सब गलत है। तो आंसर क्या होगा इसका? बी होगा, बी। बात समझ में आ गई? B will be the correct answer. Paras क्या हाल है? डायसी ने निम्न में से किस अवधारणा की श्रेष्ठ व्याख्या की है? डायसी आप लोग जानते हो ना, डायसी, डायसी का बहुत ही फेमस सिद्धांत है जो कि आप जनरल पॉलिटी में ही पढ़ते हो। जो पॉलिटी के बच्चे हैं वो आर्टिकल चौदह में डायसी के बारे में पढ़ते हैं और इतना सा जान के उनका मन ऐसा हो जाता है एकदम प्रसन्न। तो डायसी कहाँ का विचारक है? मैं आपकी क्लास, कोचिंग क्लास में बैठे बैठे देख रहा था, बहुत अच्छा। विधि का शासन, rule of law, Dicey rule of law में बिलीव करता है। Thank you भाई Paras Sahu, love you. Rule of law कि पढ़ाते पढ़ाते तो नहीं देख रहा सर कौन सा क्लास कहाँ और कब होती है, ऑल डिटेल्स। नेत्रा विश्वा, आप अनअकैडमी से आई हो ना?
या आप नहीं हो, मतलब बताओ मुझे एक बार जरा, कौन सी क्लास कहाँ होती है मैं बता दूंगा। पहले आप इसी चैनल पे फॉलो करके रखें, यहीं पर चले, यहीं पर एक क्लास लेता हूँ दिन में बस मैं मॉर्निंग में, और जब होगी यहाँ पर पॉलिटी माइंड मैप स्टार्ट होगा तो पॉलिटी माइंड मैप आपको मिल जाएगा। रूल ऑफ लॉ के बारे में बात करता है डाइसी। और नेत्रा आप नंबर पे कॉल कर ले, ये नंबर है अगर आप किसकी तैयारी कर रहे हो, मैं लास्ट में बात करूंगा। Seven eight nine seven triple zero triple eight seven triple zero seven eight nine seven, ठीक है। चलिए, व्यक्ति के शासन की अपेक्षा विधि का शासन अधिक अच्छा होता है, ये किसने कहा है? यार व्यक्ति के शासन की अपेक्षा व्यक्ति के शासन की बजाय विधि का शासन बहुत अच्छा होता है। The rule of law, Madhya Pradesh का राजनीति विज्ञान पूरा करवा दो भाई। ब्रजमोहन धाकड़, मध्य प्रदेश का राजनीति विज्ञान का सिलेबस क्या है? मैं तो ugc net का सिलेबस पढ़ा रहा हूं। ब्रजमोहन साहब आपको पता होगा मैं ugc net का सिलेबस करा रहा हूं। आप एक काम करिए, आपने कुछ नहीं करना है, आपको मोबी शिक्षा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करके वहां पर आप चेक कर लीजिए कि मैंने यूनिट बना रखी है ugc net में। तो ugc net की अगर नौ यूनिटों में से आपका सिलेबस है तो आपका कवर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल देखो, ऐसा तो है नहीं कि कोई अलग सिलेबस हो, मैं tgt का अलग बैच है, pgt का अलग बैच है। मैं आपको एक बात बता दूं कि मैं एक बैच चला रहा हूं ugc net का, उसी बैच में से मैंने सारे बैच निकाले हुए हैं ugc net के बैच में से। फॉर एग्जाम्पल tgt निकाला हुआ है, pgt निकाला हुआ है, उसी में से सारे एग्जाम के सेट निकाले हुए मैंने, ठीक है, ugc net के सिलेबस में से। तो अगर आपका ugc net के सिलेबस में है तो उसमें यूनिट बनी होंगी, तो राजस्थान का भी किसी न किसी यूनिट में कवर हो रहा होगा, एमपी का भी कवर हो रहा होगा, आप उसमें अकॉर्डिंग देख लें कि किसमें से आपका कवर हो रहा है। तो इन नौ यूनिट में से अगर आपका है तो कवर हो जाएगा। और मुझे लगता है अलग क्या होगा भाई, मध्य प्रदेश में कोई अलग विचारक होंगे क्या? आप मुझे बताना, पर्सनली फोन बात करना, बात करके मैं आपको काउंसलिंग मैं कर दूंगा पर्सनली, आपको जानकारी दे दी जाएगी। विधि के शासन के बारे में बात कौन करता है? तो आप सिंपल सी बात है, इसके विधि का शासन के बारे में अरस्तु कहता है। आप लोगों को लगे गुरुजी डायसी कहता है, तो यह डायसी का नहीं अरस्तु का विचार है। व्यक्ति के शासन की अपेक्षा विधि का शासन अच्छा है, ये अरस्टोटल ने कहा है, not Dicey, ठीक है। अरस्तु इसको अच्छा मानता है। pgt वहीं चल रहा है, यूपी pgt मोबी शिक्षा ऐप पर ही चल रहा है, आप डाउनलोड कर लेंगे, वहीं पर चल रहा है यूपी pgt। उसका अलग बैच है यूपी pgt का, tgt का अलग बैच है, ठीक है। चलिए, मॉन्टेस्क्यू ने किस संस्था की व्याख्या करने की त्रुटि की है? सर एक बार एप्लीकेशन का लिंक पिन कर दो। मॉन्टेस्क्यू ने किस संस्था की व्याख्या करने की त्रुटि की है? जो कमेंट था ना हमारा, मॉन्टेस्क्यू ने किस संस्था की व्याख्या करने की त्रुटि की है? देखो, मॉन्टेस्क्यू एक विचारक है और मॉन्टेस्क्यू ने एक व्याख्या करी थी और ये व्याख्या करी जब मॉन्टेस्क्यू ने, तो इसने एक संस्था की व्याख्या गलत कर दी थी। देखो, मॉन्टेस्क्यू ने ब्रिटिश का जो संसद की व्यवस्था है इसकी व्याख्या करी थी और इसने कहा था कि ब्रिटिश के संसद में शक्तियों के पृथक्करण का सिद्धांत, यानी ये बोलता है कि जो शक्ति है शक्तियों के पृथक्करण का सिद्धांत ब्रिटिश पार्लियामेंट फॉलो करता है। और आपको पता होगा कि ब्रिटिश तो एकात्मक व्यवस्था का कंट्री है और एकात्मक व्यवस्था के कंट्री में इसने इसकी परिभाषा संघात्मक में कर दी। अब संघात्मक में कर दी तो इसकी गलती है। तो मॉन्टेस्क्यू ने गलत परिभाषा करी है ब्रिटिश संसदीय व्यवस्था की, उसे गलत डिफाइन किया है। वो कहता है कि डिवीजन ऑफ पावर है ब्रिटेन में, ऐसा है ही नहीं भाई, separation of power not division of power, separation of power. तो सेपरेशन ऑफ पावर है ही नहीं ब्रिटिश में, सिंपल सी बात है। तो मॉन्टेस्क्यू ने गलती कर दी इसके बारे में। विधि के शासन के वाक्यांश में प्रयुक्त विधि पद का अभिप्राय क्या है? यानी आपने सुना है विधि का शासन, rule of law, rule of law, rule of law. तो रूल ऑफ जो लॉ है, इसमें जो लॉ नाम का शब्द है, यानी जो विधि नाम का शब्द है, इसका मतलब क्या है कि मानव द्वारा निर्माणित विधि, प्राकृतिक विधि, संविधान के अधिसमय विधि, सामान्य स्थापित विधि, कौन सी विधि के बारे में बात करता है सर? इसने इसका सत्यानाश कर दिया वायर का, ठीक है। किसके बारे में बात करता है? रूल ऑफ लॉ। देखो, रूल ऑफ लॉ मानव द्वारा स्थापित विधि के बारे में बात करता है कि ऐसी विधियां जो मानव ने बनाई है, ठीक है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? हाँ, मॉन्टेस्क्यू फ्रांस का रहने वाला था। मानव के द्वारा जिन विधियों का निर्माण किया गया है उन्हीं को विधि का शासन कहा जाता है। रूल ऑफ लॉ में मानव द्वारा निर्माणित विधि है, क्योंकि मानव ने ही संविधान का निर्माण किया है, तो ये तो होगा नहीं, सीधी बात है, ये इससे ऊपर हो गया। प्राकृतिक विधि की व्याख्या नहीं है, क्योंकि प्राकृतिक विधियों को विधि नहीं माना जाता। प्राकृतिक विधि के बारे में बहुत सारे दिक्कतें हैं, तो किसी को पता नहीं है। tgt pgt political science की क्लास के पेड क्लास कब से चलेगी? मेरे भाई चल रही है, आज क्लास है pgt political science की, ठीक है। अभी इस बैच के बाद खत्म कराते क्लास चलेगी वो, यानी अब ये मानिए कि आज चलेगी करीब साढ़े दस बजे से, ठीक है। सामान्य विधि की स्थापित सामान्य विधि, ये भी गलत है, तो कैसा आंसर होगा? मानव स्थापित विधि। निम्नलिखित में से कौन विधि के शासन से निकटतम संबंधित है? रूल ऑफ लॉ के सबसे निकटतम विचारक कौन सा है? यानी सॉरी विचारक नहीं, यानी विधि का शासन होगा तो कौन सी विचारधारा लागू होगी? देखो, यानी विधि का शासन होगा तो क्या मतलब है कि आपके कंट्री में संविधान होगा, और जब आपके कंट्री में संविधान होगा और संविधान के अनुसार आपका कंट्री चलेगा तो उस विचारधारा को क्या कहेंगे? न्यायिक सर्वोच्चता कहेंगे नहीं, मार्शल लॉ कहेंगे नहीं, शक्तियों का पृथक्करण कहेंगे नहीं, संविधानवाद कहेंगे। और संविधानवाद क्या होता है? तब कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म होता है कि जब संविधान के अनुसार आपका देश चले और उसमें विधि के शासन को फॉलो किया जाए तो आप उसे संविधानवाद की परिभाषा के रूप में जानते हैं। संविधानवाद कहते हैं, इसे पिन करना है सर, ठीक है, संविधानवाद कहते हैं, संविधानवाद।
ठीक है, चलिए अगला, राजनीतिक विचारकों में के रोमन स्कूल से निम्नलिखित में से कौन संबंधित है? अरे रोमन स्कूल, रोमन स्कूल के बारे में विचार कौन करता है? बहुलवादी विचारक हुआ कोई, या रोमन स्कूल के बारे में विचार कौन करता है? रोमन स्कूल संबंधित कौन सा विचारक है? तो सिसरो है, सिसरो है, सॉरी सिसरो, बहुलवादी सिसरो विचारक जो है ये रोमन स्कूल से संबंधित सिसरो के विचार है। ठीक है, रोमन रो, रोमन के बारे में बातचीत करता है सिसरो, तो रोमन होगा। दंड का प्रतिकरात्मक सिद्धांत आधारित है, यानी कहता है कि the theory of punishment is based on, the retributive theory of punishment is based on. अब रेट्रीब्यूटिव थ्योरी क्या होती है बेटा? तो बड़े हो गए हो मुझे लग रहा है। रेट्रीब्यूटिव थ्योरी ऑफ पनिशमेंट क्या है? बदले का सिद्धांत ना, रेट्री सॉरी हाँ, रेट्रीब्यूटिव थ्योरी क्या होती है? रेट्रीब्यूटिव होती है कि आपने किसी के साथ गलत हुआ तो आपने उस सेम इंसान के साथ गलत कर दिया, तो बदले का सिद्धांत को ही बोलते हैं रेट्रीब्यूटिव थ्योरी। निवारक दंड नहीं होता, आपराधिक सुनने का सिद्धांत नहीं होता, प्रेम का सिद्धांत नहीं होता। निवारक दंड का मतलब होता है the principle of deterrent punishment, ये अलग चीज है। तो बदले का सिद्धांत जो होता है ये प्रतिक्रियात्मक सिद्धांत है, यानी आपके साथ गलत हुआ तो दूसरे साथ आपने गलत कर दिया। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? यानी आपने के साथ गलत हुआ तो आपने दूसरे के साथ सेम टाइम पे गलत कर दिया, उसे कहते हैं प्रतिक्रियात्मक retributive theory of the punishment is based on. जैसे आपने देखा ईरान है, इराक है, या जो मुस्लिम कंट्रीज है उनमें रेट्रीब्यूटिव थ्योरी ऑफ पनिशमेंट लागू की जाती है। अधिकांश देशों में आंख के बदले आंख, कान के बदले कान, ठीक है। ये कौन से टॉपिक में आएगा? ये दंड में आएगा, पनिशमेंट जस्टिस में भी आ सकता है, दंड का टॉपिक है। चलिए, जहां कानून नहीं, मतलब विधियों में भी आएगा, लॉ विधि में आएगा। जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, ये कथन किसका है? ये सब क्या है? पॉलिटिकल थॉट है, ये विचार के टॉपिक है सारे के सारे थॉट। जहां कानून नहीं, यानी राजनीतिक सिद्धांत की बात कर सकते हो आप, ये सब सिद्धांत के टॉपिक है, राजनीतिक सिद्धांत के बारे में हम पढ़ाई कर रहे हैं। जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, ये किसका कथन है? कि जहां कानून नहीं होगा स्वतंत्रता नहीं होगी। कौन कहता है? कोई बात नहीं, टेंशन ना लीजिए। लॉक कहता है, जॉन लॉक कहता है कि जहां कानून नहीं है वहां स्वतंत्रता है ही नहीं, हो ही नहीं सकती, क्योंकि ये कहता है कि कानून और स्वतंत्रता एक दूसरे के हस्बैंड वाइफ है। आप समझ रहे हो? अब इसी को जब आप जनरल बच्चे पढ़ाई करते हैं आईएएस पीसीएस वाले, तो एक प्रश्न पूछा था यूपीएससी ने कि there is a more laws, there is a less liberty, there is a more laws, there is a more liberty. कानून अधिक होगा स्वतंत्रता अधिक होगी, कानून नहीं होगा स्वतंत्रता शून्य हो जाएगी। अब वहां उनको ये नहीं पता होता कि जॉन लॉक ने बात कही थी। तो जॉन लॉक कहता है कि कानून और स्वतंत्रता हस्बैंड और वाइफ है।
यानी जितना वाइफ प्रेम करेगी हस्बैंड प्रेम करेगा, जितना वाइफ कम प्रेम करेगी हस्बैंड कम प्रेम करेगा। तो कानून बीवी है स्वतंत्रता, समझ में आया? लॉ एंड लिबर्टी। कानून सामाजिक आचरण के नियमन करने के वाले नियमों का समूह है। ये परिभाषा किसने दी है? कानून सामाजिक आचरण के नियमन करने वाले नियमों का समूह है। हॉब्स, हॉलैंड, डिग्बी। कानून सामाजिक आचरण का नियमन करने वाले नियमों का समूह है, यानी सोसाइटी जिन चीजों का पालन करता है उन नियमों का समूह है, यह कहा गया है। तो जॉन डिग्बी का विचार है, हॉलैंड का नहीं है। जॉन डिग्बी, कानून सामाजिक आचरण के नियमन, यानी सोसाइटी है ना, आप समाज में कैसे आचरण करते हो, तो इसका सेट ऑफ रूल्स है भाई, नियमों का समुच्चय तो है। आप समाज में जो आचरण करते हो उसी का समुच्चय, उसी का समूह क्या है? कानून है। आप सभी को पता होगा ना। अरे हाँ या ना, अरे हाँ या ना, इसको पिन करना था, हाँ या ना, क्लियर। चलिए, निम्नलिखित में से विचारकों में किसने दिया राज्य विधि का नहीं वरन विधि राज्य का निर्माण करती है? अब ये बहुलवादी विचार है। ये किसने दिया कि राज्य विधि का नहीं वरन विधि राज्य का निर्माण करती है? यानी इसके अंदर क्या अंतर है? ये क्या कह रहा है कि देखो राज्य एक तरफ है, राज्य एक तरफ विधि है। बोला जी ठीक है। ये कहता है कि जी राज्य विधि का नहीं, बोला जी राज्य ने विधि का निर्माण नहीं किया जी, विधि ने राज्य का निर्माण किया है। तो ये क्या है? ये पुराने सिद्धांतवादी विचार को नहीं मानते। अरे मेरी बात समझ रहे हो ना आप, ये पुराने विचार को नहीं मानते, ठीक है। पॉलिटिकल थॉट की क्लास बेटा एप्लीकेशन पे चल रही है, ये सब पेड बैच में चल रहा है, तो इसके लिए मैं देखो एक्चुअली क्या है, मेरे पास समय की समस्या है। मैं आपको बताता हूँ दिल की बात। एक तो मैं ऑलरेडी, मेरे पास क्या है कि मेरे परिवार में मैं भी सरकारी नौकरी में लग गया हूँ, मेरी वाइफ भी गवर्नमेंट जॉब में है, तो छोटा सा बच्चा है। ऊपर से क्या है कि मैं अनअकैडमी पे पढ़ाता हूँ मेंस के लिए, पीसीएस के लिए, अभी पढ़ा में पढ़ा रहा हूँ बीपीएससी, यूपीएससी, तो वहाँ मेंस चलता है। तो अनअकैडमी में पर डे चार घंटा अनअकैडमी में पढ़ाता हूँ। अपना मेरा पेड बैच चल रहा है पॉलिटिकल साइंस का, तो यूट्यूब पे मुझे समय नहीं मिल पाता, दिन में सात आठ घंटे में पढ़ाऊँ, नौकरी ये सब देखना दुखना बहुत दिक्कत की बात है मेरे साथ। तो आप पेड बैच में एनरोल कर लो, आप कम फीस दे लो, जितना आपका मन करता है उतनी आप दे लो, पढ़ लो। ऊपर से क्या है कि चैनल का भी ध्यान रखना पड़ता है मुझे। अभी चैनल पे बच्चों की डिमांड है पॉलिटी पढ़ने की, तो किताबें मेरे पास बन रही हैं, पॉलिटी माइंड मैप बन रहा है, पतली सी किताब है डेढ़ सौ दो सौ पेज की माइंड मैप की, हिंदी में बन रही है, उस पर टीम काम कर रही है, उसको देखना पड़ता है। मैं पॉलिटिकल साइंस की छोटी छोटी बुकलेट बनवा रहा हूँ, मतलब इस पर मैं काम करा रहा हूँ। छोटी छोटी बुकलेट आ रही है पॉलिटिकल थॉट की, पॉलिटिकल थिंकर की, ये सब उन बच्चों ने बनाई है, यूजीसी नेट क्वालिफाइड कर चुके हैं और दिल्ली यूनिवर्सिटी से या जामिया से पीएचडी कर रहे हैं। तो हैंड रिटन होंगे, सौ सौ रुपए की बुकलेट होंगी, पतली पतली सी बुकलेट होंगी, हाथ से लिखी हुई, पेंसिल से स्क्रैच से लिखी हुई, माइंड मैप टाइप की। तो उससे आपका UGC NET Rajasthan first grade exam है आपका, या आपका tgt pgt है, वो सारा उस बुकलेट से फंस जाएगा। छोटे छोटे मैप होंगे, जैसे कि स्वतंत्रता के बारे में थोड़ा सा मैटर होगा, माइंड मैप के माध्यम से सीधे सीधे प्रश्न उससे बनेंगे आपके बीच में। हाँ, अनअकैडमी पेड बैच चल रहा है, लेकिन वो अनअकैडमी के जो पेड बैचेस हैं वो सारे के सारे फिलहाल मैं बीपीएससी कैटेगरी में हूँ, बिहार पब्लिक सर्विस कैटेगरी पढ़ा रहा हूँ मैं। तो ये कौन सी जॉब सर, ये यहाँ पर मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ सिलेक्टेड राजनीति विज्ञान का, लेकिन अभी मैं मेरी ज्वाइनिंग नहीं हुई, अभी हो जाएगी, मैं जाता रहता हूँ बीच बीच में। अभी वाइफ की ज्वाइनिंग ऑलरेडी है, तो उसके चक्कर में थोड़ा सा बच्चा है तो थोड़ा सा अभी मैं यहाँ से सारी चीज़ें कर रहा हूँ, अभी सब समायोजन करने का कार्य चल रहा है, समायोजन चल रहा है। राज्य विधि का नहीं वरन राज्य राज्य का निर्माण करती है, किसने कहा है? तो क्रैब का विचार है ये, ये क्रैब ने कहा है कि राज्य विधि का नहीं वरन विधि राज्य का निर्माण करती है, क्रैब का विचार है। हाँ चल रहा है, अनअकैडमी में पेड बैच चल रहा है, पेड बैच चल रहा है, लेकिन वो बीपीएससी ओरिएंटेड है। पॉलिटी क्लास शुरू कीजिए ना सर। हाँ शुरू करूंगा मॉर्निंग में नौ बजे इसी टाइम पे, पॉलिटी माइंड में। और फिर राजनीति विज्ञान का मैंने एक अलग से चैनल बना दिया है जिसका नाम है पॉलिटिकल साइंस एकेडमी। और आपको मैं दिल से बता रहा हूं कि पॉलिटिकल साइंस एकेडमी जो चैनल है, भगवान की दुआ से इस चैनल से इतने ज्यादा बैच बिक रहे हैं कि आप पूछो मत। मतलब मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी, छोटा सा चैनल है, इस पे मात्र दो हज़ार बच्चे सब्सक्राइबर है। इस चैनल से मेरे हर महीने आपको बता रहा हूं कि करीब पचास बैच हर मंथ इस बैच से बिक रहे हैं पॉलिटिकल साइंस एकेडमी चैनल से। नया चैनल है तो उस पर मैं पॉलिटिकल साइंस को ले जाऊंगा और यहाँ पॉलिटी को ले आऊंगा। मैं कुछ ऐसा करने की सोच रहा हूं। तो क्रैब का विचार है, क्रैब बहुलवादी विचारक है। चलिए, कानून राज्य का पूर्ववर्ती है और राज्य से ऊपर है, निम्नलिखित में से किसका मत है? तो सीधी सी बात है भाई, कानून राज्य का पूर्ववर्ती है, यानी कानून जो है ना, कानून राज्य का पूर्ववर्ती है, यानी कानून पहले बना, राज्य बाद में बना। यार कानून को पहले बनाने वाले कौन होंगे? सीधी सी बात है भाई, कौन होगा कानून को पहले बनाने वाला विचारक? कौन होगा? कौन होगा भाई? बहुलवादी विचारक होगा। हाँ भाई, हाँ या ना? और इसमें से कौन है? लिया डिंगवेट, डब्ल्यू मैटलैंड, हिगो क्रैब, कौन है जो कानून को राज्य का पूर्ववर्ती मानता है? मतलब इस वाले प्रश्न में और इस वाले प्रश्न में कोई अंतर नहीं है, दोनों प्रश्न एक ही कैटेगरी के हैं। हमारे यहाँ कोर्स में NITI Aayog, OBC commission, political party नहीं हुआ है, करा दीजिए। अच्छा सुपर, अच्छा जीएस गोल्ड में, ठीक है भाई, मंडे को करा दूंगा, पॉलिटिकल पार्टी बन के आ गया मैटर, मंडे को करा दूंगा भाई, मंडे को।
ठीक है, चलिए, तो किसका कथन है? लिया डिगवेट का कथन है, लिया डिगवेट का कथन है ये कि राज्य से ऊपर है, इसको मानता है लिया डिगवेट का कथन है। तीस का आंसर क्या होगा? ए होगा। डब्ल्यू मैटलैंड, हुगो क्रैब, केल्सन नहीं, लिया डिगवेट का कथन है। क्लियर। अगला, प्लेटो ने देखो है एक ही बात, दोनों के दोनों जो विचारक है, आप देखेंगे कि दोनों के दोनों जो विचारक है, दोनों बहुलवादी विचारक है। तो लिया डिगवेट, प्लेटो ने निम्नलिखित पुस्तकों में से किसने मिश्रित संविधान की अवधारणा का उल्लेख किया है? तो बहुत आसान प्रश्न है, आप इसे सॉल्व कीजिए। बहुत ही आसान प्रश्न है कि संविधान में अवधारणा का प्रस्तुत किया मिश्रित संविधान। तो प्लेटो की एक ही किताब है जिसमें वो संविधानवाद की बात करता है या मिश्रित संविधान की बात करता है। एक ही किताब है जिसमें उसने कानून के बारे में बात की है। उस किताब के नाम से आप समझ सकते हैं कि वो किताब इसमें से कौन सी होगी। बताओ जल्दी से। बहुत ही बढ़िया राघवेंद्र गुजर जी, बहुत ही बढ़िया, नमस्कार राघवेंद्र, क्या हाल है मेरे भाई, कैसे हो राघवेंद्र? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आंसर दें फटाफट से, आंसर दें जल्दी जल्दी से आंसर दें भाई। प्लेटो ने निम्नलिखित पुस्तकों में से किस मिश्रित संविधान की अवधारणा का उल्लेख किया है? सीधी बात है, तो किताब कौन सी? The laws है ना भाई। यार कानून नाम का इंग्लिश ही देखो, the laws है। मैंने आपको पहले हिंट दे दी थी the laws है। अरे गलत क्यों कर रहे हो यार, बड़ी अजीब बात है। सर एक बात बताओ, प्लेटो की किताब the laws है ना, जब मैंने यह शब्द लिख दिया कि एक संविधानवाद की बात करता है, कानून की बात करता है, तो कानून की इंग्लिश क्या है? कानून की इंग्लिश the laws है। तो the laws किताब में करी है इसने सारी की सारी बातें। रिपब्लिक क्या है? रिपब्लिक तो आप इसको जानते हैं कि प्लेटो, प्लेटो और रिपब्लिक में क्या लिखा है, प्लेटो और सुकरात के बीच के जो डायलॉग हैं वो उसने लिखे हैं इसमें, रिपब्लिक किताब में। रिपब्लिक में तो प्लेटो सुकरात के बीच के डायलॉग है ना सारे के सारे भाई, डायलॉग ही तो लिखे हैं रिपब्लिक में। The laws में इसने सारी चीजें लिखी हैं। The laws होगा ना correct answer. Statement politics, politics किताब इसकी है ही नहीं, तो अरिस्टोटल की बुक है। The statement बताओ किसकी किताब है, बताओ भाई बल्ली फटाफट से। बी होगा सर। हाँ तो बी मैं लिख चुका था, टिक दिया था मैंने आपको, आपको मैं बता दिया था, एक आपको एक हिंट दे दी थी the laws लिखकर, फिर भी आप नहीं समझ पाए, मैंने कानून लिख दिया था हिंदी में। दितांत का अर्थ है, दितांत महान, दितांत क्या है? दितांत एक सिद्धांत है, the theory of दितांत। आप लोगों ने सुना होगा, ये पढ़ाऊंगा, ये सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी। दितांत का अर्थ है, दितांत का मतलब क्या होता है? महान शक्तियों के बीच सहयोग, शांतिपूर्ण सहअस्तित्व, तनाव की समाप्ति, तनावों का शैथिल्य। यानी दितांत का अर्थ क्या है ये आपको बताना है प्लेटो का। बहुत बढ़िया, दितांत का अर्थ क्या है बताइए फटाफट से। दितांत, दितांत का अर्थ क्या है? सभी किसी बेटा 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 गिर जाओगे, दितांत का अर्थ क्या है? दितांत का अर्थ क्या है? करेक्ट आंसर देंगे, करेक्ट। देखो दितांत होता है तनाव का शैथिल्य, यानी तनावों के बीच में क्या आ जाए, द साइलेंस ऑफ टेंशन, यानी दो राज्यों के बीच में किसी प्रकार का तनाव ना हो, उसे दितांत अवस्था के नाम से जाना जाता है। ठीक है, पढ़ना शक्ति थ्योरी है, पावर पॉलिटिक्स के अंदर पढ़ेंगे इसको, पढ़ाऊंगा मैं पावर पॉलिटिक्स। अब पढ़ाने की बात क्या है कि आप देखो पॉलिटिकल साइंस कभी भी आप ऐसे तो पढ़ नहीं सकते। दितांत, तो ये देखिए, ये आपके सामने आंसर दे रखे हैं सारे के सारे। बत्तीस का आंसर यहाँ बी दे रखा है, बत्तीस का आंसर बी गलत है, बत्तीस का आंसर डी होगा, बाकी सारे के सारे करेक्ट है। पॉलिटिकल साइंस का बैच चल रहा है, पॉलिटिकल साइंस, राजनीति विज्ञान, tgt, rajniti vigyan, pgt और ugc net. अभी इसकी फीसेस बढ़ चुकी हैं, अभी ugc net की फीस दस हजार रुपये है, वर्तमान में टेन थाउजेंड चल रही है इसकी फीस, दस हजार रुपये इसकी फीस है। बीच में मैंने ऑफर निकाला था, तो जब ऑफर था तो आप लोग लिए नहीं होंगे। इसकी फीस अभी पैंतालीस सौ की जगह pgt की फीस सात हजार रुपये है, सेवन थाउजेंड है, और इसकी फीस जो है ये पैंतालीस सौ रुपये है tgt की फीस। आप लोग इस नंबर पर कॉल कर लें, फिर भी किसी प्रकार की समस्या है, eight seven triple zero seven eight nine one seven, इस पर आप कॉल करेंगे तो आपको बैचेस मिल जाएंगे। मैं आपको बता देता हूँ, सिंपल सा तरीका है कि मैं इसमें क्या-क्या चीजें पढ़ा चुका हूँ। देखो आप एक काम करो, कुछ नहीं करना है आपको, आप अपने फोन में भी देख सकते हो, रिकॉर्डेड भी देख सकते हो क्लासेस, किसी प्रकार से आप क्लासेस को देख सकते हो। मैंने कई प्रकार की फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड कर रखी है। जैसे ये गूगल है, मैंने खोला अभी, क्रोम खोला और जैसे मैंने खोला, आप इस पर लिखेंगे मोबी शिक्षा डॉट कॉम, मोबी शिक्षा डॉट कॉम। जैसे ही मैंने मोबी शिक्षा डॉट कॉम लिखा तो वेबसाइट खुलकर आ गई आपके सामने। इस वेबसाइट में आप जैसे जाएंगे तो देखो ये, ये देखो आपको चेक करना है रजिस्टर क्या है आपका क्या नहीं है। तो ये देखो ये बैच आ रहा है ugc net political science, दिख रहा है आपको ये ugc net political science. इस पर आप क्लिक करो तो आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी इस बैच में क्या क्या है। नो मोर, ठीक है। देखो आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी कि इस बैच में क्या क्या है। नो मोर क्यों नहीं आ रहा सर, ये क्लिक ugc net क्या हो रहा है, चल रही है क्या वेबसाइट? आप देखो इस पर भी देख सकते हो अपने बैचेस। मेरा कहने का मतलब यह है कि आप यहाँ से बाय now पे भी जा सकते हो। मुझे लगता है कि कोई अच्छा लोड हो रही है, लोड हो रही है, the site can not be reach. मुझे लगता है इंटरनेट नहीं आ रहा सर इसमें, आ रहा है। एक बार जरा देखिए, हम दोबारा देख लेते हैं।
ठीक है, या आप एप्लीकेशन के थ्रू जा सकते हो, सिंपल सी बात है, एप्लीकेशन तो बहुत आसान है। मोबी शिक्षा, शायद नेट की सब प्रॉब्लम आ रही है, मेरा नेट नहीं चल रहा है, तो this site can not be reach, DNS address couldn't be found, diagnosis the problem turning. तो नेट की प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पे, तो नेट नहीं चल रहा है। आप लोग अपने लैपटॉप में चेक कर लेंगे, फोन पे चेक कर लेंगे, आपको मिल जाएगा। नेम चेंज नहीं किया अभी तक। अंकिता ठाकुर सर हेल्प करने में नमक दरोगा हूँ, बहुत दुखी हूँ, बताओ पुलिस पावर क्या चाहिए तेरे को? सर अभी तो सर डिकोरेसी टॉपिक पढ़ाया ही बहुत है, ज़्यादा शानदार। डेमोक्रेसी टॉपिक खत्म हो गया। बताओ नमक का दरोगा तुझे क्या मदद चाहिए मेरी? फोन कर ले मेरे भाई को, मदद चाहिए जो होगी बनती होगी कर दूंगा यार, ठीक है कर ले फोन। तुझे मैंने एक बैच तो फ्री दिया ही था, अब एक बात कर ले, जो तुझे देता है मैं दे दूंगा। चल सर आप जो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने का ऑप्शन आ रहा है वो ज्वाइन करने हैं क्या? हाँ सोनिया ज्वाइन करना है वो। बाय, थैंक यू, नमस्कार गाइस। ज्वाइन करना है, ज्वाइन करना है सभी को, ठीक है।